पोड़ी के चाकिसर तहसील अंतरगत भालू का आतंक लगातार बढ़ता ही जा रहा है इसको लेकर वन विभाग में शेत्र में गश्ट भी बढ़ाती है वहीं आपको बता दे कि पैठाडी रेंजर ने बताया कि पिछले एक हफते में चाकिसर तहसील के अंतरगत भालू के हमले की तीन घटनाएं सामने आए हैं कि वे रात के समय और चारा लाने के लिए अकेले जंगल ना चाएं साथ ही भालू दिखाई देने पर इसकी सोचना वन विभाग को दे पोड़ी से मुकेश पचेती किरपाउट चेत्र में भालू की उपस्तिती को देखते वे हमने ग्रामिडों की सान बैठक की है और चेत्र में गश्त बढ़ा दी गई है गश्ति दल में स्थानिया गर ग्रामवासियों को हमने शामिल किया है और ग्रामवासियों को हिदायत दी है कि वो अकेले जंगलों में ना जाए सम्मू में जाए और वालू आसपास गाओं के आसपास बालू देखने पर तुरंथ हमें वनविभाग को अदिकारियों को निकटम चोकियों को सुचित करें और हमें पुरा सही ओग है और ग्रामवासियों को हमारा पुरा सही ओग है